सब्सक्राइब कीजिए परितोष टेकनिकल चैनल को और बेल आइकन के तबाईए लेटेस्ट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बसकार दोस्तों मैं नाम परितोष है और आप देख रहे हैं परितोष टेकनिकल तो अच्छे लिए सुरू करते हैं दोस्तों, Motorola ने अपना दो नया device launch किया है, जी हाँ, Motorola One और Motorola Power, तो मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि यहाँ पर आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, क्या-क्या इस specification आपको देखने को मिलेंगे, और यह इंडिया में कब launch होने वाला है, क्योंकि यह globally अभी launch नहीं हुआ है, जी हाँ दोस्तों, तो अगर पहले हम बात करें Motorola One के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर हमें display मिलता है 5.9 इंच का notch display, जी हाँ, यहाँ यहाँ पर हमें एक बड़ा display देखने को मिलेगा, और OS की बात पर रहें, तो out of the box हमें 8.1 Oreo हमें यहाँ देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों, Motorola का जो handset होता है, यह stop android होता है, तो यहाँ पर हमें बहुत जल्द ही Android Pie 9 देखने को मिल जाएगा, चिपसेट की बात करें दोस्तों, तो चिपसेट यहाँ पर, Motorola 1 में बहुत अच्छी दी गई है, Snapdragon 625 का हमें यहाँ पर चिपसेट देखने को मिलता है, मेमोरी की बात करें, तो 4GB के RAM और 64GB का रूम हमें देखने को मिलेगा, Micro SD Card की मदद से आप 256GB तक यहाँ पर मेमोरी लगा सकते हैं, अगर कैμεरी की बात करें, तो 13 प्लस 2 Megapixels का हमें यहाँ पर बैकllah देखने को मिलता है, विट LED Flash, और Selfie की बात करें, तो 8 Megapixels हमें यहाँ पर Selfie देखने को मिलेगी, बेटरी की बात करें तो 3000'MH की बेटरी हमें यहाँ पर देखने को मिलेगी, दोस्तों अगर price की बात करें तो MOTOLA हमेशा से ही इंडिया में एक भाड़ी भरकम price के साथ launch करता है तो दोस्तों मेरा जो मानना है कि यहाँ पर 15-16,000 में MOTOLA 1 दोस्तों launch होना चाहिए दोस्तों MOTOLA से खली मेरे पेकी सिखाय थे कि अपने device में updates बहुत देरी से देते हैं बहुत लेट से देते हैं अगर यह updates देते रहेंगे तो यहाँ पर customer का वरोसा बना रहेगा क्योंकि लोग 15-20,000 का device लेंगे आपकी और आप updates अगर नहीं देंगे तो यह अच्छी बात नहीं है दोस्तों दोस्तों इससे पहले कि मैं MOTOLA 1 पावर के बारे बात करूँ दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को like कर दें सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन देवा दे और जो नए लोग देख रहे हैं प्लीज यार like कर दो चैनल को बहुत पहना से वीडियो बनाते हैं दोस्तों आपके लिए तो please एक like और subscribe कर दीजिए मेरे चैनल को तो अब बात करते हैं MOTOLA 1 पावर के बारे में जो की इससे थोड़ा सा heavy device है और OS की बात करें तो यहाँ पर भी 8.1 Oreo देखने को मिलता है जो की बहुत ही जल्द Android Pie यहाँ पर 9 देखने को मिल जाएगा चिपसेट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर Qualcomm का 636 का Snapdragon हमें देखने को मिलेगा मेमोरी की बात करें दोस्तों तो यह दो वेरिंट में लॉंच हने वाला है 3GB 32GB 4GB 64GB और Micro SD Card की मदद से आप 256GB लगा करके मेमोरी इंक्रीज कर सकते हैं केमरी की बात करें दोस्तों zwischen Tut 16 cabinet देखने ूशे 55 पीक्सल का हमें हमें एक चैमरा देखने को मिलेगा सेंसर और सेलफी की बात करें दोस्तों तो बारहां मेगाश mel न कौंप वे सेयं extra 560 घंते हमें मर्ट्रोला वण पावर में देखने को मिलेगी लेकिन बस जहां तक दोस्तो प्राइस की बाता है ती कि MOTOROLA क्या प्राइस पर लाँच करेगा इंडिया में तो दोस्तो इस MOTOROLA One Power मेरे को जहां तक लगता है कि 25-26000 के बीच में यह MOTOROLA यहां पर लाँच कर सकता है तो बस दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि Motorola का जो दो device launch हुआ है उसके specification क्या है price क्या है और देखते हैं दोस्तों कितना जल्द ये हमारे भारत में launch होता है दोस्तों Motorola का device ऐसे भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि ये बहुत famous है लोगों के बीच में कोई भी निया device आता है तो लोग पहले देखते हैं कि इसके specification क्या है क्या prices है उसके बाद ही वो device purchase करते हैं जी या दोस्तों बद दोस्तों इस वीडियो में इतना ही आसा करते हूं क्या आपको वीडियो अच्छा लगाओ का अच्छा लगाओ तो प्लीज में चैनल को लाइक कर दिए सब्सक्राइब कर दिजे और बे लाइकिंग को दबाद दिए ताकि आपको आने वाले वीडियो टाइमली मिल सकेजी है दोस्तों मैं परितोस नथानी साइनी आफ